मानिये अधिर जी, मानिये ग्रैमंत्री जी ने अनुछे 370 को खत्म करने का जो संकल प्रस्तुत किया है और साथ में जो दो महत्वपूर विध्यक लेकर आए हैं जमू और कश्मीर राजे पुनर गठन विध्यक और जमू और कश्मीर राजे आरक्षन विध्यक 2019 उसके समर्थन में मैं अपनी बात रखने के लिए खड़ी हुई हूँ लेकिन संकल पर विध्यक से आने से पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज सरदार वलव भाई पटेल की आत्मा को इस सदन में बहुत दुख पहुचाया गया है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी के नेता श्री मनीश पिवाई जी ने जिस शर्वनाथ सरीके से जुनागर और हैदराबाद की रियासतों के भारत के विले के श्रे को सरदार वलव भाई पटेल से छीनने का प्रयास किया है मैं अपनी पार्टी अपना दल की ओर से उसकी घोर मिंदा करती हूँ और मैं ये देख रही हूँ कि सरदार पटेल की शक्तियत को कमसर करने का उनके योगदान को कम करके दिखाने का कोई भी अफसर आप छोड़ना नहीं चाते है मुझे समझ में आता है कि सरदार पटेल जी को मरने के बाद भी 40 साल क्यों लगे भारत रत्न मिलने में और जिस व्यक्ति ने हमें अखंड राष्ट की सोगात दी है जिनकी वज़े से इस अखंड देश के अंदर हम सांस ले रहे हैं उनको मरने के बाद उनकी समादी के लिए उनके समरक के लिए देश की राजधानी में एक इंच जमीन भी नहीं मिली है क्यों नहीं मिली आज में समझ रही नहीं है लेकिन मैं इतना ही कहना चाहती हूँ अग्देश जी कि सर्दार वल्लभाई पटेल के इस देश के प्रती इत्याद समरक और उनके बलिदान को किछी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है और अगर जुनागर और हेडराबाद इस देश का हिस्ता बना है तो यह सिर्फ और सिर्फ शुद्रूप से सर्दार वल्लभाई पटेल की देन है और अगर कश्मीर को भी सर्दार वल्लभाई पटेल ने अपने हातों में लिया होता कश्मीर को अगर सर्दार वल्लभाई पटेल ने अपने हातों में लिया होता तो सक्कर वर्षों से कश्मीर की आवाम जिस कभाही को जिस आतंगवाज का नंगा नाच देख रही है वो परिसितिया कश्मीर में विक्सित में ही होती यह सब आपकी देन है इसलिए जो आपने कहा है उसके लिए मैं फिर फिर आपकी धोर निंदा करती हूँ कश्मीर भारत का अभिन अंग है यह बात दोहराते सतर साल हो गए लेकिन फिर भी कोई तो कारण है कि कश्मीर की आवाम आज भी देश की तमाम आवाम से जुड़ नहीं पाई है और इसका कारण है अनुछे 370 जिसमें दो जंडे दो निशान दो सम्विधान की व्यवस्ता द करोख शुरूप से भारत से जुदा करके अलग थालग करके रखा हुआ है हमारे घ्रह मंत्री जी ने कल इस बात को और आज भी विस्तार से बताया कि कैसे देश के तमाम महतपूर कानून कश्मीर के अंदर लागू नहीं हो पाते हैं जिसमें राइट तो इंफोमेशन भी ह हमारा एक कानून है जो लागू नहीं हो पाता और राइट तो एजुकेशन को तो मानिये घ्रह मंत्री जी ने आज सदन में बताया कि वहां के चुनिंदा राजनेतिक परिवारों की ही इच्छा नहीं है कि कश्मीर के छोटे-छोटे बच्चों को शिक्षा मिले इसलिए व 24 जो संविदान का संशोधन था वो व्यवस्था भी लागू होने में बहुत लंबा समय लगा है यह पैतिस ए है जिसके कारण अगर भारत के किसी अन्राज में रहने वाला नागरिक कश्मीर में संपत्ति बनाना चाहे तो उसको कोई अधिकार नहीं है और कश्मीर की बेट जाता है उसकी नागरिक्टा को खत्म कर दिया जाता है और कौन सी ऐसी मजबूरी है भारत की आजादी के सतर वर्षों बाद भी जिस व्यवस्था को हमने एक टेंपिररी एक अस्थाई व्यवस्था के रूप में लागू किया था उसको हम बरदाश करते रहें उसको हम चल में जब हम कोई बड़े नेड़ने करने चाते हैं तो हमें द्रिन इच्छा शक्ती की आविशक्ता होती है वही द्रिन इच्छा शक्ती जो सर्दार वल्लव भाई पटेल ने दिखाई थी जब 565 रियासतों का विले करके भारत गड़वाज बनाया था और उसी तरीके का कम में लोकतंत्र का दमन हुआ द्रश्टा चार बड़ा अन्य राज्यों की अपेक्षा भारत की सरकार बहुत बड़ा बड़ा पाकेजिस राज्य को देती रही लेकिन इनका विकास नहीं हुआ जमू और कश्मीर की आवाम विकास चाहती है खुशाली चाहती है आगे बढ़ के भूगोल को नहीं बलकि भारत के इतिहास को भी बडलने जा रहा है और देश के प्रकम ग्रहमंद्री सरदार वला भाई पटेल जी ने जो सपना देखा था उसको पुरा करने की जिशा में आगे बढ़ रहा है इनी शब्दों के साथ बहुत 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 करने की बहुत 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 बושे, जाग eh? क्